नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी, जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द आपके लिए पण्डिता रमाबाई के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आऊंगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा के लिए होते हैं सबसे बेहतर, और हम भी चाहते हैं कि कम पढ़ना पड़े, ऐसा हम लोगों की सोच रहती है। बताइए सही कह रहा हूं कि नहीं? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन परीक्षा के लिए प्रत्येक पार्ट से निकाल करके आपके लिए रखे जाते हैं। तो आप लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ने के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, अपने दोस्तों तक जरूर भेजिएगा, ठीक है ना? क्योंकि आप सभी को मालूम है कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा भारत का एकमात्र एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आप लोगों को 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है, आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं लेता है। और मैग्नेट ब्रेन्स देता है आपको दो प्लेटफॉर्म, एक magnet brains इंग्लिश मीडियम जिस पर आपको केजी से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक के संपूर्ण पाठ्यक्रम एनसीईआरटी को फॉलो करते हुए संपूर्ण पाठ्यक्रम आपको दिया जाता है यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री। और magnet brains hindi medium देता है सिक्स क्लास से लेकर के, चाहे वो दिल्ली बोर्ड हो, सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक की संपूर्ण पाठ्यक्रम दिल्ली बोर्ड का, यूपी बोर्ड का, बिहार बोर्ड का, एमपी बोर्ड का, राजस्थान बोर्ड का, बिल्कुल और बिल्कुल फ्री। तो आप लोग पढ़ते रहिएगा magnet brains hindi medium के साथ। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा कक्षा छठवीं से लेकर के बारहवीं तक का हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम का बहुत ही सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में ई नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं। वो नोट्स आपको परीक्षा में बहुत से अच्छे से अच्छे, बेहतर से बेहतर नंबर लाने में आपकी मदद करेंगे। तो जल्दी से जल्दी नोट्स की भी आप जानकारी ले लीजिएगा। नोट्स की जानकारी कैसे मिलेगी आपको, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप नीचे जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको वहां से प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, भूलिएगा नहीं नोट्स की जानकारी के लिए। ठीक, आज की क्लास जो हमारी रहेगी हम लोग उस पर चलेंगे। क्लास हमारी रहेगी कक्षा सातवीं संस्कृत पण्डिता रमाबाई चतुर्थ पाठ, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न कहलाते हैं। ये ये हमारे कौन से प्रश्न कहलाते हैं? महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह। ठीक, तो इसमें पहला प्रश्न आपका दिया हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पहला प्रश्न दिया हुआ है कि तस्याह इत्यस्य बहुवचनांत रूपम लिखत। इसमें तस्याह शब्द का बहुवचन रूप लिखना है, बहुवचनांत। ठीक, जो बहुवचन रूप आपको मैंने इसके पहले क्लास पढ़ाई थी तो मैंने आपको बताया था कि संस्कृत में तीन वचन होते हैं। आप लोग हिंदी में जानते हैं, इंग्लिश में भी जानते हैं, सिंगुलर और प्लूरल, ठीक है ना। तो एक वचन और बहुवचन हिंदी और इंग्लिश में आप लोग जानते हैं, लेकिन संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। ठीक, तो यहां तीन वचन होते हैं। तो यहां पर वो कह रहा है कि तस्याह शब्द का बहुवचनांत रूप बताइए, तो इसका बहुवचन रूप बताना है। ठीक, तो ये पहली बात तो ये जान लीजिए कि ये षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है तस्याह।
तो तस्याह, फिर इसका बहुवचन क्या होगा? तेसाम, तासाम, तेसु या तासु। तो तस्याह शब्द दिया हुआ है तो तस्याह शब्द का आपका बहुवचन का रूप हो जाएगा तासाम, क्योंकि तस्याह आपका स्त्रीवाची शब्द है और स्त्रीवाची का बहुवचन षष्ठी विभक्ति का होता है तासाम। यदि तस्य लिखा होता तो फिर ये हो जाता तेसाम। क्यों? तस्य आपका पुल्लिंगवाची है, षष्ठी विभक्ति। अगर ये लिखा होता यहां पर, यहां पर ये होता तो ये वाला आंसर होता, लेकिन यहां पर ये है इसलिए आंसर ये वाला सही आपका होगा। स्त्रीवाची है इसलिए आपका सही होगा आंसर खा नंबर का। ठीक, आप लोग आंसर ध्यान रखिएगा, टिक जरूर करिएगा, कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर दीजिएगा, लाइक जरूर करना। प्रश्न क्रमांक दूसरे पर हम लोग चलेंगे। दूसरे नंबर का प्रश्न हमारा रहेगा तस्मिन इत्यत्र कः विभक्ति। तस्मिन पद है, ठीक है ना, तत् के रूप चलेंगे, सह तम तेन तस्मै तस्मात् तस, तस्मिन। ठीक, तो यहां पर बनेगा इत्यत्र कः विभक्ति। तो इसमें आपको जैसे आपने पढ़ते हैं ना कह कम कैन कस्मै कस्मात् कस्य कस्मिन, तो यहां हो जाएगा सह तम तेन तस्मै तस्मात् तस्य तस्मिन। ठीक, तो आप खुद बता देंगे कि ये कौन सा है, सह तम तेन तस्मै तस्मात् तस्य तस्मिन, ये आ गया है। आप इसको काउंट करिए कौन सी विभक्ति का है, प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी और सप्तमी। कौन सी विभक्ति का है ये? तो जल्दी से आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। प्रथमा विभक्ति का है, षष्ठी का है, सप्तमी का है, चतुर्थी का है, कौन सी विभक्ति का आंसर है ये? आपका आंसर क्या हो जाएगा, कौन सी विभक्ति में है? तो आप जल्दी से आंसर लगाएंगे सप्तमी विभक्ति। तस्मिन शब्द जो दिया हुआ है ये सप्तमी विभक्ति का शब्द है। ठीक है, आगे बढ़ूं, उसी के साथ प्रश्न क्रमांक दूसरे के बाद हम लोग बढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक तीन पर। प्रश्न क्रमांक तीन हमारा क्या कहता है, सा उच्च शिक्षार्थम इंग्लैंड देशम गतवती। सा माने वह, उच्च शिक्षार्थम माने ऊंची शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड देशम गतवती, इंग्लैंड देश गई। वह कौन? रमाबाई। रमाबाई उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड देश को गई, लेकिन इत्यत्र क्रियापदम किम, यहां पर क्रियापद क्या है और क्रिया क्या होता है? पहली तो बात आप जी बताइए क्रिया क्या होता है। क्रिया देखिए, खाना पीना, उठना बैठना, रोना धोना, चलना फिरना है, तो ये हमारी सारी क्रियाएं हैं जो हम लोग काम करते हैं ना, ये सब क्रियाएं हैं। संस्कृत में गतवती जाने के लिए कहा जाता है, तो यहाँ पर क्रिया क्या हो जाएगी, सा गतवती उच्च शिक्षार्थम। तो क्रिया यहाँ पर गम धातु से गतवती बना हुआ है, कितवतु प्रत्यय लग करके, ठीक है ना, गम धातु से कितवतु प्रत्यय से बनेगा गतवान, गतवती और गतवत।
स्त्रीवाची है इसलिए गतवती बना हुआ है। ये तीनों लिंगों में आपका रूप बनता है। ऐसे बनता है गम प्लस कितवतु, ऐसे बनता है। ठीक, तो इससे आपका बनेगा पहला पुल्लिंग में बनेगा गतवान, स्त्रीलिंग में बनेगा गतवती और नपुंसक लिंग में बनेगा गतवत। ये ऐसे रूप बनते हैं। तो यहां पर आपका कौन सा दिया हुआ है? गतवती। कौन सा दिया है? गतवती दिया हुआ है। तो आपका वहां पर भी क्या है? गतवती। तो समझ गए आपकी क्रिया, यहां क्रियापद क्या है? गतवती। ठीक, आगे बढ़ूं। इसके बाद प्रश्न क्रमांक तीन के बाद हम लोग बढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक चार पर। प्रश्न क्रमांक चार हमारा क्या कहता है? प्रत्यागच्छत। प्रत्यागच्छत इत्यत्र का लकारः, प्रति प्लस आगच्छत। तो आपको मैंने बताया था कि प्रति प्लस आगच्छत ये दिया हुआ है, आगच्छत प्रत्यागच्छत। ठीक, जब भी ये तो आपका उपसर्ग लगा हुआ है, लेकिन जब किसी धातु के साथ में आ लगा हो तो आपको लकार ढूंढना है। लकार ढूंढने के लिए आपको परेशान नहीं होना, आ लगा हो तो लंग लकार लगा देना है। क्या लगा देना है? लंग लकार। और यहां ऑप्शन में आपको मिल जाएगा लंग लकार, कहीं मिल रहा है क्या? तो मुझे जल्दी से कमेंट सेक्शन में दे दो भैया। लंग लकार प्रति उपसर्ग है, यण संधि हो गई है इसलिए यहां प्रत्यागच्छत हो गया है। तो आप, मैं आपको अंदर बहुत ज्यादा नहीं, आप तो सीधे सीधे प्रति को हटा करके आ देखो कि आ लगा हुआ है तो गम, ये गम धातु में, गम धातु से गच्छ बनता है, गम धातु में आ लगा है मतलब लंग लकार हो जाएगा भूतकाल। ठीक, तो इत्यत्र का लकारा तो लंग लकारा, आपको ये लकार पढ़ाऊंगा मैं, ठीक है ना, ध्यान रखना, अच्छे से पढ़ाऊंगा। फिर इसके बाद प्रश्न क्रमांक चार के बाद हम लोग बढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक पांच पर। प्रश्न क्रमांक पांच देखेंगे, रमाबाई कदा जन्म आलभत। रमाबाई कदा जन्म आलभत, रमाबाई का जन्म कब हुआ? जल्दी से बताएं, रमाबाई का जन्म कब हुआ? तो अठारह में, अठारह सौ पचासी में, अठारह सौ अट्ठासी में या अठारह सौ अंठानवे में, कौन सी ईस्वी में हुआ? देखिए अठारह सौ पचासी तमे ख्रीष्टाब्दे और अठारह सौ अट्ठासी तमे ख्रीष्टाब्दे और अठारह सौ अट्ठावन तमे ख्रीष्टाब्दे या अठारह सौ अंठानवे तमे ख्रीष्टाब्दे। जल्दी से बताएं, जल्दी से बताइए। तो इसका भी आपका अठारह सौ अट्ठावन गा नंबर का ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आप लोगों ने लगाया क्या? आपने नहीं लगाया है तो आपको देना है, इसके टिक देना है। वन टू थ्री के रूप में भी आप दे सकते हैं, एबीसीडी के रूप में भी दे सकते हैं। और वीडियो को लाइक शेयर करना है, दोस्तों से भी पूछना है शेयर करके, ठीक है ना। और इसके जो आपके सिक्स क्लास में भाई लोग पढ़ते हो, उसके ऊपर नाइन्थ टेंथ में पढ़ते हो, तो उनको भी आप शेयर कर दीजिए लिंक। ध्यान रखना, मैग्नेट ब्रेन्स पे यहाँ पर सिक्स से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक की कक्षाओं का बिल्कुल फ्री आपसे कोई पैसा नहीं, सारी कक्षाएं फ्री मिल रही हैं, ठीक है ना। फिर यहां हम लोग आगे बढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक छह के छह पर, पांच के बाद छह पर चलेंगे। तस्याह इत्यस्य बहुवचनांत रूपम लिखत, तस्याह शब्द का बहुवचन रूप लिखना है, ठीक है। अब यहां पर थोड़ा सा आपके ऑप्शन परिवर्तित कर दिए गए हैं, ठीक, ऑप्शन परिवर्तित कर दिए गए हैं, प्रश्न में कोई परिवर्तन नहीं है, इसके पहले भी एक प्रश्न आया हुआ है, ऑप्शन को परिवर्तित किया गया है, ठीक। तो ऑप्शन में बताएं तेसाम, तासु, तेसु या तासाम, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। इस यहाँ पर आंसर आपका क्या हो जाएगा, तस्याह इत्यस्य बहुवचनांत रूपम लिखम, तो यहाँ पर आपका घ नंबर का ऑप्शन हो जाएगा तासाम, घ नंबर का ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक छह के बाद हम लोग सात पर चलेंगे, ठीक। यहां पर देखिए, तस्मिन काले स्त्री शिक्षायाः स्थिति चिंतनीया आसीत। उस समय, तस्मिन काले मतलब उस समय, स्त्री शिक्षायाः मतलब जो महिलाओं को शिक्षा दी थी उस शिक्षा की स्थिति कैसी थी, चिंतनीय थी, मतलब पहले विचार करना पड़ता था, लड़कियों को पढ़ाने के लिए, स्त्रियों को पढ़ाने के लिए बहुत चिंतन करना पड़ता था, चिंतनीय थी, कोई भी शिक्षा का यहाँ पर महत्व नहीं था। तो तस्मिन काले स्त्री स्त्रियायाः स्थिति, स्त्री शिक्षायाः स्थिति चिंतनीया आसीत्। तो कया, कुत्र, कस्याः, कदाः, जल्दी से बताएं, तस्मिन काले या बताइए तो क्या हो जाएगा, कदा स्त्री शिक्षायाः स्थिति चिंतनीया आसीत। तो बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा, कस्याह हो जाएगा, कस्याह स्त्री शिक्षायाः। अब यहां तस्मिन काले कस्याह, यहां पर आप कस्याह जोड़ दीजिए, ठीक। तस्मिन काले उस समय किसकी स्थिति चिंतनीय थी, तो स्त्री शिक्षा की स्थिति चिंतनीय थी। जल्दी से बताएं, तस्मिन काले कस्याह स्थिति चिंतनीय आसीत, उस समय किसकी स्थिति चिंतनीय थी, स्त्री शिक्षा की। स्त्रियों को पढ़ाने पर जोर देने के लिए चिंतनीय थी, चिंतन सोचना पड़ता था कि लड़कियों को पढ़ाएं कि ना पढ़ाएं, ठीक। तो प्रश्न क्रमांक सात का आंसर हो जाएगा गा नंबर का हमारा बिल्कुल सही। इसके बाद आठ नंबर के प्रश्न पर चलेंगे, प्रश्न क्रमांक आठ। प्रश्न क्रमांक आठ में क्या दिया हुआ है, रमा स्वज्येष्ठ भ्रात्रा सह भारत भ्रमणम अकरोत्। रमा अपने बड़े भाई के साथ, रमा अपने बड़े भाई के साथ भारत भ्रमण करती है, गई थी भारत भ्रमण के लिए, और सबसे पहले कोलकाता पहुंचती है, वहां पर उसको सरस्वती और पंडिता की उपाधि से विभूषित किया जाता है। तो केन सह, केन सह, तो ज्येष्ठ भ्रात्रा सह, ठीक। यहाँ रमा केन सह भारत भ्रमणम अकरोत, किसके साथ भारत भ्रमण करती है, तो ये अपने ज्येष्ठ भ्राता के साथ, अपने बड़े भाई के साथ। ज्येष्ठ का मतलब बड़ा, अग्रज का मतलब भी बड़ा, अनुज का मतलब छोटा, ठीक। चलिए आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक आठ के बाद हम लोग आगे चलेंगे और लिखा हुआ है प्रश्न क्रमांक नौ। प्रश्न क्रमांक नौ में देखें, रमाबाई मुंबई नगरे, रमाबाई मुंबई नगरे शारदा सदनम अस्थापयत। रमाबाई मुंबई नगर में शारदा सदन की स्थापना करती है। रमाबाई कुत्र शारदा सदनम स्थापयत, ठीक है ना। रमाबाई कहां पर शारदा सदन की स्थापना करती है? तो कुत्र लग जाएगा कहां? मुंबई नगर की जगह, यहां कुत्र लग जाएगा, ठीक। रमाबाई कुत्र शारदा सदनम अस्थापयत, रमाबाई कहां पर शारदा सदन की स्थापना करती है? कहां पर की थी? तो मुंबई नगर में। आंसर में हो जाएगा। ये प्रश्न निर्माण बनाने वाले हैं, प्रश्न बनाने वाले। आपने एनसीईआरटी सॉल्यूशन जो आपका किया है ना, अभ्यास का सॉल्यूशन किया होगा, उसमें आपके ये सारे क्वेश्चन हैं। यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट में जो जो जरूरी थी वो भी यहाँ पर रखे गए हैं। प्रश्न क्रमांक नौ के बाद हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक दस पर। प्रश्न क्रमांक दस के बाद देखें, हम देखें लिखा हुआ है रमाबाई किमर्थम इंग्लैंड देशम गतवती। रमाबाई किस लिए इंग्लैंड देश गई? तो किमर्थम जल्दी भ्रमण करने के लिए, घूमने के लिए इंग्लैंड देश गई थी, या धर्मार्थ धर्म कार्य के लिए इंग्लैंड गई थी, सेवार्थम सेवा करने के लिए इंग्लैंड गई थी, या उच्च शिक्षार्थ प्राप्त करने के लिए, या ऊंची शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड गई थी। जल्दी से बताइए रमाबाई किस लिए इंग्लैंड गई थी? तो रमाबाई उच्च शिक्षा को प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड देश गई थी, वहीं से अमेरिका चली गई थी पैसा कमाने के लिए, ठीक है। फिर इसके बाद आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक 10 के बाद हम लोग चलें 11 नंबर पर। 11 नंबर के प्रश्न को ध्यान से देखना है। लिखा हुआ है आस्ताम इति क्रियापदे कह मूल धातु। आस्ताम जो शब्द है इस क्रियापद का मूल रूप क्या है, मूल धातु इसमें क्या है? स्त, आस्त, भू, अस। जल्दी से बताइए कौन सी धातु है। जो आप सोचेंगे समझ लेना वो होगी, आप जल्दी से जल्दी कोशिश करेंगे तो बनेगी, ठीक है ना। कौन सी धातु होगी आपकी? अस धातु होगी। आस्ताम आपका रूप बनेगा। यहां पर आस धातु है, जो आस्ताम बना है वो क्रियापद है और इसकी मूल धातु है अस, ठीक। चलिए इसके बाद हम लोग चलेंगे 11 नंबर के बाद 12 नंबर के प्रश्न पर। 12 नंबर का प्रश्न हमारा क्या कहता है? रमाबाई पितुर्नाम किम आसीत। रमाबाई के पिता का नाम क्या था? मैंने बहुत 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 बार आपसे कहा है कि पिता का नाम, माता का नाम, पति का नाम ये याद जरूर रखना। उनकी जो दो बुक्स हैं, दो बुक्सों के नाम भी आपको याद रखना है। कौन सी स्थापना उन्होंने कब की है, शारदा सदन की और मुक्ति सदन की कब की है, इन स्थापना को भी आपको नाम याद रखना है, क्योंकि कौन सा प्रश्न कहाँ से आता है कोई पता नहीं है। ठीक, पाठ के अंदर के सारे प्रश्न हैं आपके। रमाबाई पितुर्नाम किम आसीत? राम शास्त्री, अनंत शास्त्री, आनंद शास्त्री, रवि शास्त्री। रवि शास्त्री भी आ गए हैं इसमें, अपने भारत के क्रिकेटर रवि शास्त्री। ठीक है, तो आपको मालूम है कि इनके पिता का नाम था अनंत शास्त्री, माता का नाम था लक्ष्मीबाई। किसकी? रमाबाई की माता का नाम था लक्ष्मीबाई, रमाबाई के पिता का नाम क्या था? अनंत शास्त्री। ध्यान रखोगे। फिर इसके बाद 12 नंबर के प्रश्न के बाद हम लोग बढ़ेंगे 13 नंबर के प्रश्न पर। रमा केन सह विवाह अकरोत्? रमा किसके साथ विवाह करती है? जल्दी से बताएं, रमा ने किसके साथ विवाह किया था? किसके साथ किया था? विशनदास, विशनदास, रामदास, किशोरलाल, विपिन बिहारी दास। किसके साथ किया था? जल्दी से बताएं। किशोरलाल के साथ, रामदास के साथ और विशन दास के पास। तो विपिन बिहारी दास के साथ उन्होंने विवाह किया था। ठीक है, तो आंसर जल्दी से आप लोग मुझे दीजिएगा टिक करके, आंसर जरूर दीजिएगा। आंसर में बड़ा मजा आता है जब आप लोग आंसर देते हैं। ठीक है, ठीक है ना, कमेंट सेक्शन में तो मजा आता है। प्रश्न क्रमांक तेरह के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे प्रश्न क्रमांक चौदह पर। प्रश्न क्रमांक हमारा चौदह नंबर का क्या है? ठीक, चतुर्दश नंबर का प्रश्न है, लिखा हुआ है प्रत्यागच्छत अस्मिन क्रियापदे कः लकारः। प्रत्यागच्छत में आपकी कौन सी क्रियापद है, कौन सा लकार है? ठीक है, जल्दी से बताएं। इसमें भी आपके देखिए वो आपके ऑप्शन को परिवर्तित किया गया है। ऑप्शन को परिवर्तित करते हुए जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा। इसका आंसर आपका वही होगा, प्रतिधन आगच्छत बराबर प्रत्यागच्छत और लंग लकार। प्रश्न क्रमांक चौदह के बाद हम लोग बढ़ेंगे पंद्रह नंबर पर। पंद्रह नंबर का प्रश्न दिया हुआ है, पंडिता इति उपाधिना का विभूषिता। पंडिता इति उपाधिना का विभूषिता। पंडिता, पंडिता जो उपाधि है उस किसको विभूषित की गया, किया गया था? ये पंडिता नाम की उपाधि किसे दी गई थी? जल्दी से बताएं किसे दी गई थी? पंडिता शब्द से जो विभूषित किया गया था वो कौन थी? रमाबाई, लक्ष्मीबाई, शशि प्रभा या कांताबाई? कांताबाई। कौन है? रमाबाई। हाँ, संस्कृत शिक्षा को प्राप्त करके रमाबाई को सरस्वती और पंडिता की जो उपाधि से विभूषित किया गया था। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसमें? रमाबाई। ठीक, ना कि कांताबाई। कांताबाई तो नहीं लगाया किसी ने, कांताबाई नहीं है, नाम ही नहीं आया पाठ में तो कैसे हो जाएगा? शशि प्रभा भी नाम नहीं आया। प्रश्न क्रमांक पंद्रह के बाद हम लोग सोलह नंबर पर चलेंगे। सोलह नंबर का प्रश्न है, सा उच्च शिक्षार्थम इंग्लैंड देशम गतवती। सा उच्च शिक्षार्थम इंग्लैंड देशम गतवती, वह उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड देश गई। इत्यत्र क्रियापदम लिखत, यहां पर क्रियापद लिखो। तो कौन सी है क्रियापद? गतवती। यहां पर कौन सी है क्रियापद? गतवती। प्रश्न क्रमांक 16 के बाद हम लोग चलेंगे 17 नंबर पर। 17 नंबर का प्रश्न है तदनंतरम अस्य विच्छेदः का। अब यहां पर आपको विच्छेद करना है, तत् प्लस अनंतरम, तो तदनंतरम, तत् प्लस अनंतरम, तद प्लस अनंतरम, तदनंतरम, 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 जिसमें आ लगा हो वही है आपका। देखिए अनंतरम, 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 तो ये इसमें आ नहीं है, इसमें आ नहीं है, इसमें आ नहीं, मतलब ये तीनों आपके क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे, ये आपका सही हो जाएगा तत् प्लस अनंतरम। यहाँ व्यंजन संधि है, ठीक है, ये आपको संधियां जरूर पढ़ाऊंगा मैं जब भी क्लास लूंगा ग्रामर की। प्रश्न क्रमांक 17 के बाद हम लोग बढ़ेंगे आगे, प्रश्न क्रमांक 18 पर चले। प्रश्न क्रमांक 18 दिया हुआ है अनंत शास्त्री। अनंत शास्त्री डोंगरे काम संस्कृतम अध्यापयत। अनंत शास्त्री डोंगरे काम माने किसको संस्कृत, किस किसको संस्कृत पढ़ाया, बताइए किसको संस्कृत पढ़ाई थी अनंत शास्त्री डोंगरे ने? तो अपनी पत्नी को पढ़ाई थी कि पुत्री को, ठीक है ना, पुत्री को तो पढ़ाई थी उनकी माता ने, लेकिन अनंत शास्त्री ने अपनी पत्नी को पढ़ाया था, लक्ष्मीबाई को। तो स्वपत्नीम किसको पढ़ाया था? स्वपत्नी। काम की जगह स्वपत्नीम आ जाएगा। उन्होंने अपनी पत्नी को क्या दी थी? ये संस्कृत की शिक्षा प्राप्त करी थी। 18 नंबर के बाद 19 नंबर के प्रश्न पर चलेंगे। 19 नंबर का प्रश्न देखिए लिखा हुआ है, ब्रह्म समाजेन प्रभाविता रमा किम अकरोत्। ब्रह्म समाज से प्रभावित होकर के रमा ने क्या किया? उन्होंने वेद आदि का, शास्त्रों का अध्ययन किया था। क्या किया था? आंदोलन, वृतम, दानम या वेदाध्ययनम। वेद आदि का अध्ययन शुरू कर दिया था ब्रह्म समाज से प्रभावित होकर के। ब्रह्म समाज से वह खुश हो गई थी क्योंकि उनको पंडिता और सरस्वती की उपाधि हुई थी, संस्कृत की शिक्षा में प्राप्त हुई थी, तो उन्होंने फिर वहीं से ब्रह्म समाज से प्रसन्न होकर के वेद आदि का अध्ययन प्रारंभ कर दिया था। प्रश्न क्रमांक 20, सार्धैक इति शब्दस्य को अर्थ। सार्धैक शब्दस्य इति को अर्थ। देखिए सार्धैक एक वर्षात, ऐसा आपका शब्द आया हुआ है, मतलब शादी के डेढ़ वर्ष बाद उनके पति का देहांत हो गया। तो सार्धैक, सार्ध माने आधा और एक मतलब एक, तो आधा और एक मिलाकर के होता है डेढ़। तो डेढ़ वर्ष के बाद उनके पति की क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। इसलिए सार्धैक शब्द का मतलब होगा डेढ़। ठीक, जैसे आपके कभी आ जाए कि संस्कृत में पूछा जाए कि कितने बज गए हैं, तो आप कह सकते हैं सार्धैक वादने, सार्धैक वादनम मतलब डेढ़ बज चुका है।
सार्धैक वादनम, डेढ़ बजा हुआ है, आपको बताना सार्धैक वादनम, तो डेढ़ बजा हुआ है। समझ में आ गया। प्रश्न क्रमांक 20 के बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और एक पदेन उत्तरत। अब यहां से एक पद के द्वारा आपको आंसर देना है। एक पद के द्वारा आंसर आप कैसे देंगे? ठीक है, एक पद के द्वारा आंसर में आपको वन एक ही शब्द लिखना है, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं लिखना। पंडिता इति उपाधिना, पंडिता इति उपाधिना का विभूषिता, पंडिता जो पंडिता शब्द से विभूषित उपाधि किससे विभूषित किया गया था? तो रमाबाई को। किससे? रमाबाई को। आपको ये मैंने अभ्यास कार्य में भी करवाए हैं, इसलिए यहाँ पर समय ज्यादा नहीं लूंगा, बहुत जल्दी जल्दी आपके आंसर दूंगा यहाँ। ठीक, तस्याह पितुर्नाम किम आसीत्, उसके पिता का नाम क्या है? किसके पिता का नाम? रमाबाई के पिता का नाम क्या था? अनंत शास्त्री। रमाबाई के पिता का नाम अनंत शास्त्री था। तस्याह पुत्र्याह नाम किम, उसकी पुत्री का नाम क्या था? उसकी पुत्री का नाम क्या था? मनोरमा। क्या नाम था? मनोरमा। तस्याह पुत्रे पुत्र्याह नाम किम, रमाबाई की पुत्री का नाम मनोरमा। रमाबाई के पिता का नाम अगर पूछ लिया, वो सॉरी मनोरमा के पिता का नाम पूछ लिया जाए तो विपिन बिहारी दास। ठीक है, फिर यहां देखें, सा पुत्रिया स कुत्र प्रत्यागच्छत, वह अपनी पुत्री के साथ कहां पर लौट आई थी? स्वदेशम या महाराष्ट्रम। ठीक है ना, तो महाराष्ट्र लौट आई थी वह अपनी पुत्री के साथ महाराष्ट्र, क्योंकि पति की मृत्यु हो गई थी तो अपनी पुत्री को लेकर के वह महाराष्ट्र लौट आई। फिर वहां पर शारदा सदन नाम की एक संस्था की स्थापना की थी। आंसर आपको ये एक पदेन है, ठीक है, एक पदेन आंसर है। फिर इसके बाद हम लोग चलेंगे पूर्ण वाक्यन उत्तर। पूर्ण वाक्य के द्वारा आंसर आपको यहां देना है। पूर्ण वाक्य के द्वारा आंसर आपको देंगे तो यहां पर आपको पूरा पूरा लिखना होगा, पूरा पूरा आंसर आपको देना होगा, ध्यान रखेंगे। फिर यहां लिखा हुआ है तस्मिन काले कस्याः स्थिति चिंतनीया आसीत। ठीक, उस समय किसकी स्थिति चिंतनीय थी, जल्दी से बताएं। उस समय उसकी स्थिति स्त्री शिक्षाया, ठीक है ना, स्त्री शिक्षा की स्थिति कैसी थी? चिंतनीय। स्त्री शिक्षाया स्थिति कस्या की जगह क्या हो जाएगा? स्त्री शिक्षाया जोड़ देना है और बाकी आपका पूरा प्रश्न ज्यों का त्यों हो जाएगा। तो यहाँ पर भी आपको वन वर्ड ही याद करना है, बहुत ज्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, बाकी बाकी आपका प्रश्न में लिखा रहता है। फिर इसके बाद अगले प्रश्न पर चले, रमाबाई नारीणाम सम्मानाय किम अर्पितवती। रमाबाई नारियों के सम्मान के लिए क्या अर्पित करती है? रमाबाई नारियों के सम्मान के लिए स्वकीयम जीवनम अर्पितवती, अपने संपूर्ण जीवन को अर्पित कर देती है। ये रहेगा आपका, देखो रमाबाई नारीणाम सम्मानाय स्वजीवनम अर्पितवती, नारियों के सम्मान में उसने संपूर्ण जीवन को अपना क्या कर दिया, अर्पित कर दिया था। फिर इसके बाद रमाबाई स्वमातुः किम प्राप्तवती, रमाबाई अपनी माता से क्या प्राप्त करती है? रमाबाई अपने माता से क्या प्राप्त करती है?
तो रमाबाई अपने माता से संस्कृत की शिक्षा को प्राप्त करती है, संस्कृत शिक्षां प्राप्तवती। रमाबाई स्वमातुः संस्कृत शिक्षां प्राप्तवती। रमाबाई अपनी माता से संस्कृत शिक्षा को प्राप्त करती है। ठीक है, ध्यान रखोगे, संस्कृत शिक्षां प्राप्तवती। तीसरे नंबर का प्रश्न आपका पूरा हुआ। फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और भावबोधनम क्या दिया हुआ है, भावबोधनम। यहां से आपको देखना है प्रकार का, ये भावबोधन में प्रकार का दिया हुआ है रिक्त स्थान पूर्ति द्वारा। क्या दिया हुआ है, रिक्त स्थान पूर्ति के द्वारा। अब यहां से देखें, पहला प्रश्न आपका दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, पहला प्रश्न, समुचित पदेन रिक्त स्थानानि पूरयत एन कथनस्य भाव स्पष्टो भवेत। समुचित पद अर्थात जो सबसे ज्यादा उचित पद हो उसको रिक्त स्थान की पूर्ति करो और एन कथनस्य भाव स्पष्टा भवेत, और जिससे कि इस कथन का क्या हो जाए, भाव स्पष्ट हो जाए, जिससे इस कथन का भाव पूर्ण रूप से बिल्कुल स्पष्ट हो जाए। इसीलिए समुचित पदेन रिक्त स्थानानि पूरयत। और इसमें आपको पूरा भाव स्पष्ट करना, जैसे स्त्री शिक्षायाः स्थिति चिंतनीया आसीत, स्त्री शिक्षा की स्थिति चिंतनीय थी, स्त्री शिक्षा की जो स्थिति थी उस समय क्या थी, चिंतनीय थी। भाव क्या हो जाएगा, स्त्री शिक्षायाः स्थिति, देखिए भाव हो जाएगा स्त्री शिक्षायाः स्थिति संतोषप्रदा ना आसीत, संतोषप्रद नहीं थी, लोगों को संतोष नहीं हुआ करता था जब स्त्रियों की वहां शिक्षा थी ही नहीं, स्त्रियों की शिक्षा के बारे में कोई बातचीत ही नहीं थी, तब लोगों को बिल्कुल भी यहाँ पर कोई क्या नहीं था, संतोष नहीं था, और लोग बाग क्या होते थे, परेशान होते थे। आगे बढ़ेंगे, उसी के साथ हम लोग चलेंगे प्रश्न क्रमांक खा पर। इसी का प्रश्न प्रकार रहेगा, खा नंबर का प्रकार रहेगा और लिखा हुआ है विकल्प चयनेन। क्या लिखा है, विकल्प चयनेन। अधोलिखितेषु समुचित विकल्प चयनेन भावार्थम लिखत। नीचे लिखे समुचित, जो नीचे लिखे हुए उचित विकल्प हैं उसी विकल्प के विकल्प से आपको भावार्थ को चुनना है और भावार्थ को यहाँ लिखना है। चलिए यहां देखें, सबसे पहला शब्द दिया हुआ है, वाक्य दिया हुआ है, विवाहस्य पश्चात तस्याः पति दिवंगता। विवाह के बाद, विवाहस्य का मतलब विवाह के, विवाह के पश्चात मतलब बाद, विवाह के पश्चात तस्याह माने उसके, पति ही माने पति, उसके पति क्या हो गए थे, दिवंगता, दिवंगत हो गए थे। उसके पति क्या हो गए थे? दिवंगत हो गए थे। विवाह से पश्चात तस्याह पति दिवंगतः, विवाह के पश्चात उसके पति मृत्यु को प्राप्त हो गए थे। तो भावार्थ देखिएगा, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन चार ऑप्शन में से आपको आंसर देना है कि विवाहस्य पश्चात तस्याह पति मृत्युम प्राप्तः, विवाह के बाद उसके पति मृत्यु को प्राप्त हुए। दूसरा है विवाहस्य पश्चात तस्याह पति दिव नगरम नगरम गता, अर्थात विवाह के बाद उसके पति दिव नगर को गए थे। विवाहस्य पश्चात तस्याह पति समुद्रम गता, विवाह के बाद उसके पति समुद्र गए। या विवाहस्य पश्चात तस्याह पति विदेशम गता, विवाह के बाद उसके पति विदेश गए। अब आपको इसका आंसर देना है। आंसर में क्या लिखा हुआ है? क्वेश्चन है विवाह से पश्चात तस्याह पति दिवंगता। दिवंगता का मतलब मृत्यु, तो भाव में आपको जिसमें मृत्यु मिल जाए समझ लेना वही आंसर आपका सही हो जाएगा। ठीक, विवाह से पश्चात तस्याह पति मृत्युम प्राप्तः, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? फर्स्ट नंबर का आंसर आपका बिल्कुल और बिल्कुल सही हो जाएगा। फर्स्ट नंबर का आंसर आपका यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ध्यान रखोगे। आगे बढ़े, उसी के साथ हम लोग चलेंगे और दिया हुआ है प्रकार नंबर गा। गा का प्रकार दिया हुआ है, लिखा हुआ है शुद्ध अशुद्ध माध्यमेन। शुद्ध अशुद्ध माध्यमेन, शुद्ध अशुद्ध के माध्यम से आपको यहां पर आंसर देना है। इसमें आंसर में आप लोग क्या करेंगे, अधोलिखितेषु शुद्ध अशुद्ध, वो शुद्ध कथनम सही और चिन्हन और अशुद्ध कथनम गलत चिन्हन अंकित। मतलब यहां पर दो चिन्ह लगाना है। यदि आपका शुद्ध कथन दिया हुआ है तो आपको सही टिक करना है और यदि अशुद्ध कथन है तो आपको गलत का टिक करना है। ये आपको ध्यान रखना है। सही गलत है, संस्कृत में इनको आम या ना भी हम कहते हैं। ठीक है, यहां पर दिया हुआ है पहला आपका रमायाह पिता विपन्नः संजाता। रमायाह मतलब कौन? रमाबाई। रमायाह का मतलब रमा, रमाबाई, और पिता का मतलब पिता। रमाबाई के पिता विपन्नः माने निर्धन, संजाता माने थे। ठीक है ना, निर्धन हो गए थे, निर्धन हो गए थे, इसीलिए तो अकाल के कारण अकाल मृत्यु इन लोगों की हुई है। ठीक है, तो ये अकाल पड़ गया तो भूख से पीड़ित होकर के माता पिता और इनके इनकी बड़ी बहन क्या हो गई थी, मृत्यु को प्राप्त हो गई थी। तो रमाया पिता विपन्नः संजाता, रमाया पिता निर्धनम अभवत या रमाया पिता प्रसन्नः जाता। बताइए, रमा रमाबाई के पिता प्रसन्न थे या रमाबाई के पिता निर्धन थे? जल्दी से बताएं कौन सा ऑप्शन सही होगा और कौन सा आपका गलत होगा। तो पहला ऑप्शन सही होगा और दूसरा ऑप्शन क्या होगा, गलत होगा, क्योंकि उनके पिता ना तो प्रसन्न थे, उनके पिता निर्धन थे, इसीलिए निर्धन वाला सही होगा और प्रसन्न वाला क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे। इसके बाद प्रकार नंबर गा के बाद हम लोग चलेंगे आगे, प्रश्न निर्माणम कुरुत। अब आपको यहां पर प्रश्न निर्माण करना है।
प्रश्न निर्माण करने में आपको करना क्या क्या है वो आपको ध्यान से देखना है। मैंने आपको जब क्या बोलते हैं उसको अभ्यास कार्य आपको करवाया था तो उसमें भी आपको प्रश्न निर्माण करने बताए थे, और आपको ध्यान रखना है कि प्रश्न निर्माण में ही आप लोग, अगर आप लोग थोड़ी सी भी कोशिश नहीं करेंगे तो प्रश्न निर्माण नहीं बनते हैं। उसमें आपको यह देखना है कि कौन सा शब्द जहां पर हमें प्रश्न करने वाला शब्द लगाना है, ठीक। तो वो मैं आपको बताता हूं, यहां पर ध्यान से देखें, पहले इसको देख लीजिए। प्रश्न नंबर एक, अधो लिखितेषु वाक्येषु स्थूल पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। यहां लिखा है अधो माने नीचे, लिखतेषु माने लिखे, नीचे लिखे वाक्येषु माने वाक्यों में, जो ये वाक्य लिखे हुए हैं इन्हीं की बात कर रहे हैं। नीचे लिखे हुए वाक्यों में स्थूल पदानि, स्थूल पदानि का मतलब जो ये आपको यहाँ डार्क करके या अलग रंग से दिए गए ना, हाईलाइट करके, ठीक, तो यहाँ पर ये स्थूल पदों की श्रेणी में है, ठीक। मोटा होता है वैसे तो स्थूल का मतलब या डार्क, ठीक। स्थूल पदानि आधृत माने इसको आधार मान करके आपको प्रश्न निर्माण करना है। क्या करना है? प्रश्न निर्माण। प्रश्न निर्माण करना है। सबसे पहला प्रश्न आपका दिया हुआ है रमाबाई सरस्वती इति उपाधिना विभूषिता। अब यहां पर रमाबाई जो दिया हुआ है, रमाबाई को सरस्वती की उपाधि से क्या किया गया? विभूषित किया गया। तो यहां पर कौन सा प्रश्न ऐसा, कौन सा शब्द ऐसा है जो यहां आएगा और आपका प्रश्न बनाएगा? तो आपको देखिए, आपको मैं बता दूं कि किम के रूप आपको याद करना बहुत जरूरी है। किम के रूप आप याद करेंगे, कम से कम इतने तो याद कर लें कि जब कोई नाम आता है तो हम यहां स्त्रीवाची नाम आएगा तो का जोड़ना है और पुल्लिंगवाची आएगा तो का जोड़ना है। तो का, काम, कया, कस्यै, कस्यै, कस्याः, कस्याः, कस्याम, कस्याम, ये आपको इतना याद रखना है, ठीक। और यहां पर ये पुल्लिंगवाची में जो है उसमें आपको कह, कम, केन, कस्मै, कस्मात्, कस्य, कस्मिन, ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है इतना। तो ये आपके प्रश्न लगेंगे। जैसे यहां पर आपने देखा है तो यहां रमाबाई लिखा हुआ है, तो ये प्रथमा विभक्ति का एक वचन का रूप है, तो आप यहां पर क्या करेंगे? का जोड़ेंगे। क्या जोड़ेंगे? यहां का जोड़ेंगे। ध्यान रखोगे, यहां पर आपने ऐसे लिख दिया, यहां इसको का, तो का सरस्वती इति उपाधिना विभूषिता, ठीक। किसको, किसको सरस्वती की उपाधि से विभूषित किया गया था? तो प्रथमा विभक्ति का का यहां पर आपका आ जाएगा, ठीक। चलिए दूसरे नंबर के प्रश्न पर चलेंगे। दूसरे नंबर का प्रश्न आप देखिएगा, दूसरे नंबर के प्रश्न में दिया हुआ है, पहले पहले नंबर का प्रश्न आप आंसर देख लीजिए। का सरस्वती इति उपाधिना विभूषिता, किसको सरस्वती की उपाधि से विभूषित किया गया था? किसको सरस्वती की उपाधि से विभूषित किया गया था? समझ में आ गया। फिर इसके बाद दूसरा, तस्याह पिता अनंत शास्त्री आसीत। तस्याह पिता कह आसीत? तस्याह पिता कह आसीत। तो अनंत शास्त्री पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है कि नपुंसकलिंग है, आप मुझे बताएंगे। पुल्लिंग के लिए पी लिख दो, स्त्रीलिंग के लिए एस लिख देना और नपुंसकलिंग के लिए एन लिख देना कमेंट सेक्शन में, ध्यान रखना। तो जल्दी से बताइए अनंत शास्त्री क्या है, पुल्लिंग है, मेल है, फीमेल है या कॉमन जेंडर है? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। Common gender, neuter gender, neuter gender, neuter होता है ना नपुंसकलिंग, ठीक। अब यहां पर तस्य, देखिए तस्याह पिता अनंत शास्त्री, तो कह आ जाएगा, क्या आ जाएगा? कह। मैंने अभी बताया था ना, कह, कम, केन, कस्मई, कस्मात्, कस्य, कस्मिन, ये आपका पुल्लिंग है। और स्त्रीवाची में का, काम, कया, कस्यै, कस्याह, कस्याह, कस्याम, ये आपका दिया हुआ है, ठीक है। ध्यान रखोगे तो यहां पर आपका देखिए पुल्लिंगवाची शब्द है इसलिए कहा आ गया है। फिर इसके बाद दिया हुआ है सा नारीणाम शिक्षायै स्वजीवनम अर्पितवती। सा माना वह, नारीणाम, नारीणाम मतलब नारियों की, शिक्षायै माने शिक्षा के लिए, स्वजीवनम माने अपना स्वयं का जीवन, अर्पितवती माने अर्पित कर देती है, समर्पित कर देती है। कौन? कौन? रमाबाई। तो नारी राम की जगह आप क्या करोगे? कासाम। कासाम, यहां पर षष्ठी विभक्ति का बहुवचन रूप होगा कासाम। कासाम। एक दिन जी सारे के सारे मैं आपको रूप लिखवा दूंगा, तो आप ये रूप जरूर लिख लीजिएगा, ठीक। और कोशिश करिएगा कि ये रूप आपसे बनने लगे, क्योंकि ये प्रत्येक चैप्टर में मिलेगा। अभी तो अपने दो तीन चैप्टर हुए हैं, चौथा चैप्टर चल रहा है, ठीक। इसके बाद सारे चैप्टरों में आपको प्रश्न निर्माण मिलेंगे, तो सारे चैप्टरों में आपको प्रश्न निर्माण करने होंगे, है कि नहीं? तो आपको ये जब आप सीख लोगे कि तो बहुत अच्छे तरीके से आप इनको सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। बहुत अच्छे से आपसे बनने भी लगेगा, ठीक। कहीं पर आपको दिक्कत समस्या नहीं जाएगी, आप अच्छे से इनको कर पाओगे, ध्यान रखोगे। चलिए आगे बढ़े इसके साथ, आगे देखिएगा तीसरे के बाद अब लिखा हुआ है प्रश्न निर्माण में, यहां पर भी आपका प्रश्न क्रमांक एक दिया हुआ है, रेखांकित पदानि आधारित प्रश्न निर्माणम कुरुत। अब यहां पर भी आपको प्रश्न निर्माण करना है। फिर देखिए, फिर वही आपके लिए प्रश्न निर्माण वाले प्रश्न बहुत आते हैं, ठीक। आश्रमे निस्सहायाः स्त्रियः निवसन्ति इसमें, आश्रमे निस्सहायाः स्त्रियः निवसन्ति इसमें। आश्रम में निस्सहाय माने बेसहारा, जिनको कोई सहारा नहीं होता, कोई हेल्प नहीं मिलती है, उनको हम निस्सहाय बोलते हैं संस्कृत में, निस्सहाय। आश्रमे, आश्रम में निस्सहाय स्त्रियों को निवसंती इसमें माने रहती थी, रहती थी कौन सी? बेसहारा स्त्रियां रहती थी जिनका कोई नहीं होता था, उनका शारदा सदन और मुक्ति मिशन नाम की संस्थाएं थी। तो यहां पर इसमें रेखांकित किया गया है, देखो रेखा से अंकित मतलब अंडरलाइन, यहां पर क्या किया गया है? अंडरलाइन किया गया है आश्रम में। क्या किया है? आश्रमे में अंडरलाइन किया है, उसी को आपको आधार मानना है। तो आश्रमे में सप्तमी विभक्ति का एक वचन लिखा हुआ है। तो कदा, कुत्र, केन, कस्य, ठीक है। अब यहां पर आपको ध्यान रखना है कि कब निस्सहाय स्त्रियों को रहती थी, कुत्र माने कहाँ निस्सहाय स्त्रियां रहती थी, केन या कस्य। तो यहां पर स्थानवाची आश्रम में आया है, तो यहां आपका आंसर क्या हो जाएगा? कुत्र। ध्यान रखें जहां पर स्थानवाची आता है वहां पर आपको क्या करना होता है, वहां पर क्या करना होता है, ध्यान रखना, वहां पर कुत्र लगाना होता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और लिखा हुआ है आपका दूसरे नंबर का प्रश्न, ठीक। इसमें भी आपको प्रश्न निर्माण ही करना है। इसमें क्या करना है आपको? प्रश्न निर्माण करना है, ध्यान से ध्यान देकर के आपको कार्य करना है। समाज सेवायाम तस्याह कार्यम अविस्मरणीयम आसीत। समाज की सेवा में तस्याह माने उसका सेवा कार्य, माने उसका सेवा कार्य अविस्मरणीय आसीत माने था, उसका अविस्मरणीय कार्य था। लोग उसके इस कार्य की सराहना करते थे, लोग आज तक उसके कार्य को नहीं भुला पा रहे हैं। किसके? रमाबाई के, क्योंकि उसने समाज के लिए स्त्री शिक्षा को जोर दिया, उसने बेसहारा स्त्रियों के लिए शारदा सदन और मुक्ति मिशन नाम की संस्था जो आज तक लागू है। कब से? उनका जन्म कब हुआ था? अठारह सौ अट्ठावन में। उससे लेकर के आज तक इंग्लैंडों इंग्लैंड जो अंग्रेजों राज था, अंग्रेजों का राज था, उसमें भी फिर इसके बाद हमारा देश आजाद हुआ, आज तक मुक्ति मिशन नाम की संस्था चल रही है कि किन के लिए? बेसहारा स्त्रियों के लिए, ठीक। तो समाज सेवायाम माने समाज सेवा में या समाज सेवा को लेकर के तस्याह कार्यम अविस्मरणीय आसीत। किसका कार्य अविस्मरणीय था? तो तस्मिन कस्याम कुत्र कदा, ठीक। तो यहां पर समाज सेवायाम की जगह आपका क्या हो जाएगा? कस्याम। कस्याम तस्याह कार्यम अविस्मरणीय आसीत। किसका किस चीज में किसका कार्य अविस्मरणीय था? समाज सेवा में उसका कार्य क्या था? अविस्मरणीय था। ठीक है, इसका आंसर आपका होगा खा नंबर का। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद हम लोग चलेंगे, फिर लिखा हुआ है यहां पर अगला, अगला दिया हुआ है सा मुंबई नगरे शारदा सदनम अस्थापयत। सा माने वह, सा का मतलब वह है, मुंबई नगरे माने मुंबई नगर में, वह मुंबई नगर में शारदा सदन की स्थापना, सा माने वह मुंबई नगर में शारदा सदन की स्थापना करी। उसके द्वारा क्या किया गया? शारदा सदन की स्थापना मुंबई नगर में की गई। तो कुत्र आपको जोड़ देना, स्थानवाची पद आया है तो स्थानवाची में आपको क्या कर देना है? मुंबई नगरे की जगह कुत्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कुत्र हो जाएगा और मुंबई नगरे में स्थान हो जाएगा, मुंबई नगरे। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। अब यहां पर अगला हमारा प्रश्न होगा चौथे नंबर का, कथायाः क्रम संयोजनम। यहां पर भी आपको जो कथा है पूरी, जो पाठ्यक्रम चला हुआ है हमारा, उसकी कहानी को यदि आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो आपसे ये बन जाएगा। ठीक, घटनाक्रम को आप अच्छे से पढ़ते हैं पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद फिर घटनाक्रम के साथ यहाँ लिखा है घटनाक्रमानुसारेण अधोलिखितानि वाक्यानि पुनर्लेखनीय। घटनाक्रम के अनुसार नीचे लिखे हुए वाक्यों के पुनः माने दोबारा से लेखनीय माने लिखो, दोबारा से क्या करो, लिखो। अब घटनाक्रम है तो कैसे लिखेंगे, घटनाक्रम को कैसे पढ़ेंगे, कहानी स्टोरी अगर दिमाग में होगी तो सारी लाइनें आपको समझ में आ जाएंगी। एक बार मैं पढ़ता हूं, आप ध्यान से देखिएगा। 1922 तमे वर्षे तस्याः निधनम अभवत्। ये तो भैया सबसे लास्ट का वाक्य होना चाहिए कि 1922 में उसका निधन हो गया था। किसका? रमाबाई का। ठीक, फिर अठारह सौ अट्ठावन तमे वर्षे रमाबाई जन्म अलभत। अठारह सौ अट्ठावन में, अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में रमाबाई का जन्म हुआ था, ये सबसे पहले का होगा। ठीक, तो इसमें नंबर एक डाल दो। फिर इसके बाद रमाबाई महोदया विवाह विपिन बिहारी दासेन सह अलभत। रमाबाई ने, रमाबाई महोदय ने विपिन बिहारी दास के साथ में विवाह किया, बिल्कुल किया, इसको भी थोड़ी देर के लिए दूसरा नंबर डाल लें। फिर रमाबाई स्वमातु संस्कृत शिक्षा गृहीतवती। रमाबाई ने अपनी माता से सं, क्या संस्कृत की शिक्षा को प्राप्त किया, इसको दूसरा लिखते हैं, इसको तीसरा कर देते हैं, ऐसा सही रहेगा। रमाबाई ने, देखिए, रमाबाई स्वमातु संस्कृत शिक्षा गृहीतवती, रमाबाई ने अपनी माता से संस्कृत की शिक्षा को प्राप्त किया। फिर रमाबाई महोदया विवाह विपिन बिहारी दासेन सह अभवत। रमा रमाबाई महोदय का विवाह विपिन बिहारी दास के साथ हुआ। फिर इसके बाद स मुंबई नगरी शारदा सदनम आस्थापयत।
ये हो जाएगा, ये नहीं, पहले इसके पहले ये होगा। देखिए वह मुंबई नगर में शारदा सदन की स्थापना करती है, ये तो करती तो है लेकिन अभी नहीं। मुंबई पहले उसने विपिन बिहारी दास के साथ विवाह किया, फिर रमाबाई उच्च शिक्षार्थम इंग्लैंड देशम अगच्छत। रमाबाई इंग्लैंड देश उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ गई? इंग्लैंड देश को गई। रमाबाई कहाँ गई? इंग्लैंड देश को गई। उच्च शिक्षा को प्राप्त करने के लिए रमाबाई इंग्लैंड देश गई। तो ये आपका हो जाएगा चौथे नंबर का। फिर इसके बाद हो जाएगा पांचवें नंबर में उसने मुंबई नगर में शारदा सदन नाम की स्थापना की। फिर इसके बाद अब लास्ट बचा हुआ है 22 में, तो ये आपका सिक्स नंबर का हो जाएगा कि 1922 में तस्याह निधनम अभवत, उसका निधन हो गया। ठीक, तो ये इस प्रकार से आप इनका क्रम बना सकते हैं। कब? जब आप पूरे पार्ट को अच्छे से पढ़ लोगे। इसीलिए आप पार्ट वन पार्ट टू को अच्छे से जरूर पढ़ लीजिए। अब देखें यहां से आपको पूरे समझ में आ जाएगा। अठारह सौ अट्ठावन तमे वर्षे रमाबाई जन्म आलभत। 1828 ईस्वी में रमाबाई का क्या हो गया है? जन्म हो गया। जन्म हो गया तो पहला नंबर आ गया। रमाबाई स्वमातु संस्कृत शिक्षा गृहीतवती। रमाबाई ने अपनी माता से क्या किया? शिक्षा को ग्रहण किया, दूसरे नंबर पे आ गया। रमाबाई महोदया विपिन बिहारी विवाह विपिन बिहारी दास सह अलभत। रमाबाई के द्वारा विपिन बिहारी दास के साथ विवाह किया गया। रमाबाई उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए इंग्लैंड देश से को गई, तो चौथा नंबर आ गया। फिर सा मुंबई नगरे शारदा सदनम अस्थापयत, और उन्होंने मुंबई नगर में शारदा सदन नाम की क्या की? स्थापना की, तो पांचवा नंबर आ गया आ गया। फिर 1922 तमे वर्षे तस्याह निधनम अभवत, और 1922 में उनका क्या हो गया? निधन हो गया। तो ये सिक्स नंबर का आपका हो गया। ध्यान रखेंगे इस प्रकार से आपको ये सीक्वेंस के साथ क्रमबद्धता के साथ आपको लगाना है, बन जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ेंगे हम लोग। अब लिखा हुआ है कथा की पूर्ति करिए। कथा की पूर्ति का मतलब जो आपने कहानी पढ़ी हुई है उसके कुछ यहाँ पर ब्लैंक दिए गए हैं, खाली स्थान दिए गए हैं, उन खाली स्थानों को आपको क्या करना है? पूरा करना है। अब खाली स्थान को पूरा करने के लिए आपको करना क्या होगा? पूरी कहानी को आपको दिमाग में घुमाना पड़ेगा। पूरी कहानी को आप दिमाग में एकदम फ्रेश तरीके से क्या कर लें, बिल्कुल दिमाग से कि कौन सी कहानी में क्या उनके पिता का नाम क्या था, माता का नाम क्या था, और कब उनका जन्म हुआ है, कब वह दे, इंग्लैंड देश गई, काहे के लिए गई, शिक्षा प्राप्त करने के लिए गई, उनके द्वारा कौन सी दो पुस्तकें लिखी गई। जब आप ऐसे दिमाग में क्या करेंगे, घुमाएंगे पूरी कहानी को, तो ये क्या बहुत सारी चीजें आपको मिल जाएंगी बहुत अच्छे से। चलिए इसमें देखते हैं, इसमें क्या लिखा हुआ है आपका।
प्रश्न रहेगा, अधोलिखिते संदर्भे रिक्त स्थानानि रिक्त स्थानानि मंजूषायाः उचित पदैः पूरयत। उन्होंने कहा कि नीचे लिखे संदर्भ में जो रिक्त स्थान है, खाली स्थान जो दिए हुए हैं, उसको मंजूषायाः माने मंजूषा पेटी से और उचित पदई माने उचित पदों को चुन करके पूरयत माने पूरा करो। जो आपकी मंजूषा दी हुई ना, ये मंजूषा कहलाती है क्या, बॉक्स। इसी से जो दिए गए पद हैं उन पदों को आपको इसमें उठा करके फिल कर देना है, पूरी कहानी को आपको इसमें फिल कर देना है, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। जैसे यहां लिखा हुआ है 1922 तमे ख्रीष्टाब्दे रमाबाई महोदया खाली स्थान अभवत, किंतु समाज सेवायांच तस्याः खाली स्थान अविस्मरणीयम अस्ति, समाज सेवायाः अतिरिक्तम खाली स्थान अपि तस्याः महत्वपूर्णम अस्ति। अब यहां पर आपको दो चीजें ध्यान रखना है कि उन्होंने कहा कि 1922 में रमाबाई महोदय का क्या हो गया, निधन हो गया, निधनम अभवत, तो निधनम आ जाएगा। किंतु खालिस्तान समाज सेवा के किंतु देखिए लेखन क्षेत्रे समाज सेवायाम तस्या अविस्मरणीयम, ठीक, अवदानम अविस्मरणीयम, उनका जो योगदान है वह अविस्मरणीय है। समाज सेवायाः अतिरिक्तम कार्यम अपि तस्या महत्वपूर्णम शिक्षायाः अस्ति, ठीक। तो बहुत सारी चीजें इसमें देखिए ये लिखी हुई हैं, ये आ गया 1922 में रमाबाई महोदय का निधन अभवत माने निधन हो गया, और किंतु स्त्री शिक्षायाम समाज सेवायाम तस्याः कार्यम अविस्मरणीयम लेखन क्षेत्रे तस्या महत्वपूर्णम योगदानम, अवदानम का मतलब योगदानम अस्ति। बस आपको उसी से पेटी से उठा करके, मंजूषा से उठा करके इनको पूरा कर देना। अब हम चलेंगे शब्दानाम वाक्येषु प्रयोग, शब्दों में वाक्यों का प्रयोग करेंगे। चलिए देखिएगा इसको पहला देखिए प्रश्न में लिखा है अधोलिखितानाम शब्दानाम अर्थान निर्दिश्य वाक्येषु प्रयोगम कुरुत। अब जो नीचे लिखे हुए हमारे शब्द हैं उनका वाक्यों में क्या करना है, प्रयोग कर देना है। वाक्यों में प्रयोग कैसे करते हैं, मतलब कि एक वाक्य बनाएंगे और उसमें इस शब्द का अर्थ और उसके आधार पर हम इसका प्रयोग करेंगे। जैसे यहाँ निधनम लिखा हुआ है, निधनम का मतलब क्या होता है, निधन हो जाना, दिवंगत हो जाना, मृत्यु हो जाना, भाई अर्थ यही है ना। तो आप यहां पर एक वाक्य बनाएं, उस वाक्य के आधार पर यहां आपका हो जाएगा क्या, जो वाक्य में कोई निधन हुआ है तो 1922 में किसका निधन हुआ था, रमाबाई निधनम अभवत, ठीक। फिर प्रत्यागच्छत, प्रत्यागच्छत का मतलब लौटूंगा या लौट करके आई, ठीक। तो कौन लौट करके आती है, वो अमेरिका से अपनी बेटी मनोरमा के साथ में वह महाराष्ट्र नगर के लिए क्या हो जाती, प्रत्यागच्छत, लौट आती है। फिर सर्वकारः, सर्वकारः का मतलब होता है सभी प्रकार के कार्य करना, सर्वकार, ठीक। तो इस प्रकार से इन शब्दों का हम लोग क्या करेंगे, वाक्य प्रयोग करेंगे। वाक्यों में प्रयोग कैसे करेंगे ये देखिए, ठीक।
निधनम, निधनम का मतलब मृत्यु, मृत्यु हो गया है। महात्मा गांधी 1948 तमे निधनम प्राप्ताः। ठीक, महात्मा गांधी 1948 तमे वर्षे निधनम प्राप्त, अर्थात महात्मा गांधी का 1948 में, ए, में क्या हो गया, वर्ष में निधन हो गया। क्या हो गया, निधन हो गया। समझ में आ गया। अब यहां पर देखें ये लिखा हुआ है। फिर इसके बाद प्रत्यागच्छत, प्रत्यागच्छत। अब यहां पर आप कोई भी नाम लिख सकते हैं, ये तो केवल आपको एक उदाहरण के लिए दिया है, कोई ऐसा नहीं है। आप कोई भी एक वाक्य लिख सकते हैं, सन लिख सकते हैं, या सन नहीं लिखना है तो महात्मा गांधी, ठीक है ना, और द्वितीय वर्ष या महात्मा गांधी निधनम प्राप्त, सीधे सीधे वाक्य लिख सकते हैं। आप पूरी डेट को यहां से हटा सकते हैं। ये केवल और केवल एक उदाहरण के आधार पर कोई भी कर सकते हैं। महात्मा गांधी की जगह रमाबाई लिख सकते हैं, रमाबाई 1922 तमे वर्षे निधनम प्राप्त, ऐसे आप इसको लिख सकते हैं। फिर लिखा हुआ प्रत्यागच्छत मतलब प्रतिनिवृत्त, दोबारा से लौटना। सा गत वर्षे विदेशात प्रत्यागच्छत, वह पिछले साल या बीते हुए साल विदेश से लौट करके आया। ऐसे आप इसका वाक्य बनाएंगे। जैसे सर्वकार का सब प्रकार का काम कौन करती है, शासन करती है, ठीक, तो शासनम, सर्वकार मतलब शासनम। भारत सर्वकारः तस्मै शांति पुरस्कारम अयच्छत, भारत सरकार, भारत शासन के द्वारा उसको क्या है, शांति पुरस्कार से क्या किया गया, नवाजा गया। अयच्छत का मतलब पुरस्कार दिया गया या नवाजा गया, ठीक है। तो ये आपके इस प्रकार से वाक्य आप बना लोगे, बिल्कुल सरल होते हैं। अब इसके बाद दिया हुआ है शब्दार्थ मेलनम। शब्दार्थ का मतलब एक तरफ आपके शब्द रहेंगे जो यहाँ दिए हुए हैं, जैसे लिखे ना शब्दाह, तो ये आपके बुक में भी दिए हैं शब्दाह, और यहाँ अर्था, उसका अर्थ दिया हो, लेकिन ये अर्थ हिंदी में नहीं है, ये आपका संस्कृत का अर्थ, संस्कृत शब्दों का संस्कृत में ही क्या है, अर्थ दिया हुआ है। अब यहां पर देखें लिखा हुआ है अधोलिखतानाम शब्दानाम समक्षम प्रदत्तैः अर्थैः सह मेलनम कुरुत। नीचे लिखे शब्दों के सामने, अधोलिखतानाम शब्दानाम समक्षम मतलब सामने, प्रदत्तैः माने दिए गए, अर्थैः माने अर्थों से, सह माने साथ, मिलनम माने मिलन, कुरुत माने करो, अर्थात सामने दिए गए शब्दों के अर्थ से इनका शब्दों का मेल करो। तो निधनम शब्द दिया हुआ, निधनम का मतलब होता है मृत्यु, तो यहां पर आप देखें कहीं मृत्यु लिखा है क्या, तो ये मृत्यु में जोड़ दिया, इसका अर्थ तो यही है। फिर चिंतनीय का मतलब होता है चिंतन करना या सोचना, ठीक, तो यहां देखो सोचनीय आ गया है, आ गया ना सोचनीय। फिर इसके बाद अवदानम का मतलब होता है किसी चीज में योगदान देना, किसी चीज में सहयोग करना, तो योगदानम ये आपका योगदान में हो जाएगा, हो गया। फिर इसके बाद विपन्ना, विपन्ना का मतलब होता है दुख या निर्धन या गरीब, तो आप इसमें निर्धन में लगा देंगे।
परित्यज्य का मतलब होता है त्यागना, त्याग कर, तो यहां पर लिखा हुआ है त्यक्त्वा, इसका मतलब भी होता है त्याग कर। ठीक, तो इस प्रकार से आप इनको किससे मैच करोगे, इनके अर्थों से मेल करते जाओगे, मिलाते जाओगे। समझ में आ गया? कोई इनमें से ऐसा तो नहीं है जो आपको समझ में ना आ रहा हो। आप लोग भी थोड़ा सा ध्यान से, ध्यानपूर्वक देखते जाइएगा, ठीक है। आगे बढ़ो, ठीक, ये सोचनिया, शोचनिया। फिर इसके बाद आगे लिखा हुआ है प्रश्न क्रमांक दूसरा, इसमें लिखा है रेखांकित पदानाम उचितम अर्थम चित्वा लिखत। नीचे लिखे हुए पदों के उचित अर्थ को चित्वा माने चुन करके लिखत माने लिखो। ठीक, यहां लिखा हुआ है तस्याह पति दिवंगतः, उसका पति क्या हो गया था, दिवंगत हो गया था। अब दिवंगत शब्द का अर्थ यहां पर क्या हो जाएगा, गतः, मृतः और हसिता और दृष्टा। ठीक, तो आप बताइए इसमें से क्या हो जाएगा, उसके पति दिवंगत का मतलब गता चले गए या मृता माने मृत, तो दिवंगता का मतलब यहां मृता शब्द से आपका सबसे सटीक अर्थ क्या है जाएगा, मृता। तो अर्थ क्या हो जाएगा इसका, दिवंगता का, जिसमें अंडरलाइन किया गया है उसका अर्थ आपको यहां लिखना है। समझ में आया? आगे बढ़ूं, आगे देख लीजिए इसमें। इसके बाद दूसरे नंबर का इसी का प्रश्न है, शब्दार्थ का आपको रेखांकित अंडरलाइन जो पद दिया हुआ है उसका अर्थ आपको यहां नीचे लिखना है। 1922 तमे, ठीक, 1922 तमे वर्षे तस्याह निधनम अभवत। ठीक, 1922 ईस्वी में उसका निधन हो गया। किसका? रमाबाई का। रमाबाई का निधन हुआ है तो निधनम शब्द का अर्थ क्या है? जन्म। निधनम शब्द का अर्थ क्या है? मृत्यु। निधनम शब्द का अर्थ क्या है? विवाह। या निधनम शब्द का अर्थ है पुत्र। बताइए 1922 में उसका उसकी मृत्यु हुई, 1922 में उसका जन्म हुआ, या 1922 में उसका विवाह हुआ, या 1922 में उसको पुत्र हुआ। बताइए इनमें से चार में से कौन सा अर्थ है? तो निधनम शब्द है तो मृत्यु से सबसे ज्यादा सटीक होगा, तो ये आपका यहां से किससे हो जाएगा? मृत्यु। निधनम शब्द का मतलब क्या है? मृत्यु। समझ में आ गया? ऐसे आपको भी कॉमन सेंस लगाना है और इनके अर्थों को क्या है करना है। ठीक, आगे बढ़े। इसके बाद दूसरे नंबर के बाद हम लोग तीसरे नंबर के इसी के प्रश्न पर चलेंगे। तीसरे नंबर के प्रश्न में क्या दिया हुआ है? लेखन क्षेत्रे तस्याः महत्वपूर्णम अवदानम आसीत। ठीक, लेखन क्षेत्र, लेखन क्षेत्र मतलब राइटिंग के क्षेत्र में। ठीक, राइटिंग के क्षेत्र में भी तस्याह माने उसका, लेखन के क्षेत्र में भी उसका महत्वपूर्ण, बहुत महत्वपूर्ण अवदानम का मतलब योगदानम, आसीत माने था, अर्थात उसका योगदान था। तो यहां पर त्याग हो जाएगा या योगदानम हो जाएगा या हानि या लाभ। तो जल्दी से बताएं, अवदानम का मतलब त्याग से है, उसका त्याग था क्या लेखन के क्षेत्र में?
उसका योगदान था लेखन के क्षेत्र में, या उसकी हानि थी लेखन के क्षेत्र में, या उसका लाभ था लेखन के क्षेत्र में, महत्वपूर्ण क्या था? तो आपको मैं बता दूं कि लेखन के क्षेत्र में उसका सबसे ज्यादा क्या था, अवदान का मतलब योगदानम। लेखन के क्षेत्र में उसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान था कि उसने दो बुक्स लिखी थी। कौन कौन सी? एक लिखी हुई थी धर्म, वो स्त्री धर्म नीति, और एक लिखी थी हिंदू ए, कौन सी, हाई कास्ट हिंदू वुमेन, ये बुक लिखी थी। दो बुकों को उसने क्या किया था, लिखा था रमाबाई के द्वारा। इसके बाद लिखा हुआ है अब अधोलिखित पदानाम संधि विच्छेदम करो, नीचे लिखे हुए पदों की संधि विच्छेद करना। संधि विच्छेद करेंगे तो कैसे करेंगे, लिखा हुआ देखिए, अधोलिखित पदानाम संधि विच्छेदम करोत। अब नीचे जो पद है उनके संधि विच्छेद आपको अलग अलग करना है। देखिए मैं आपको बता दूं कि जब पद लिखे होते हैं उनको अलग अलग कैसे करना है। जैसे ये लिखे हुए, अब यहां पर देखें सबसे पहले तो यहां आधा ता है, तो यहीं से शुरुआत करेंगे। आधा ता है मतलब यहां से संधि इसकी बनेगी। कैसे आप इसमें करेंगे, सबसे पहले पूरा करेंगे इसको, ता को पूरा करेंगे तो ये बनेगा प्रति, प्रति, और ये या है इसको छोड़ देंगे, या मैं बड़ा आ की मात्रा जो लगी हुई है इसको हम यहाँ अगच्छत ऐसे लिख देंगे। अब आप सोचोगे कि ऐसे कैसे लिख दिया है, तो इसके लिए थोड़ा सा आपको संधियां पढ़नी पड़ेंगी, बहुत ज्यादा नहीं पढ़नी है, सेवेंथ क्लास के हिसाब से आपको बहुत ज्यादा नहीं पढ़नी है, लेकिन हाँ संधियों का ज्ञान तो आपको होना चाहिए। तो यहां पर आप देखेंगे यण संधि हो जाएगी। जो संधियां हमारी तीन होती हैं, एक स्वर संधि, एक व्यंजन संधि और एक विसर्ग संधि। एक कौन सी, विसर्ग संधि, ये लिखा हुआ है, ठीक। तो यहां पर आप करेंगे प्र त और ई को बाहर कर लेंगे, आगच्छत, आगच्छत, इतना आप लिख देंगे। ई के स्थान पर आपको या कर देना है, ठीक। ये आपकी यण संधि आपको करवाएगी, आगच्छत। अब आप ऐसे इसको मिला देंगे तो पूरा आपसे पद यहां बन जाएगा। इसको जोड़ देंगे तो ये कैसे बनेगा, प्रत्यय, प्रत्यय और आ इसमें मिल जाएगा प्रत्या गच्छत, बन जाएगा प्रत्यागच्छत। समझ में आ गया। अब यहां यण संधि, इसलिए यहां प्रतिधन आगच्छत। बिल्कुल सेम आपका एक और दिया हुआ है, वहीं पर आप नीचे देखेंगे कौन सा है, प्रत्यागत्य, प्रत्यागत्य। अब आप सोचोगे कि यहां पर भी तो ता है आधा, लेकिन यहां पीछे क्या है, आपका प्रत्यय लगा हुआ है, इसलिए गम धातु से गत्य बना हुआ है, तो वहां आपको संधि नहीं करनी। यहां पर आपका प्रतिधन आगत्य हो जाएगा, प्रतिधन आगत्य।
ठीक, बिल्कुल इसमें भी आपकी यण संधि उसी प्रकार से होगी, जैसे प्रत्यागच्छत वैसे प्रति आगत्य, प्रति प्लस आगत्य। यहां पर देखेंगे तो ता में से आपने ई को निकाल लिया है और फिर आगत्य आपका ज्यों का त्यों पद यहां आ जाएगा, हो जाएगा। इसको मिलाएंगे तो ई के स्थान पर आपका या हो जाएगा, या हो गया, यहां आपका आधा ता हो जाएगा और यहां आगत्य। इसका वर्ण सम्मेलन कृत्य कर दीजिए, मिला दीजिए, मिलाएंगे तो क्या बनेगा, प्रत्या आ मिल जाएगा और गत्य इसमें जुड़ जाएगा तो प्रत्यागत बन गया। यहां बन गया है प्रत्यागत। यहां पर भी आपकी यण संधि हो जाएगी। ठीक, यण संधि स्वर संधि के अंतर्गत, अच संधि के अंतर्गत आती है। निराश्रिता, तो यहां हो जाएगा निर प्लस आश्रिता, निर प्लस आश्रिता निराश्रिता, श्रीता निराश्रिता, ठीक, निराश्रिता बन जाएगा। तो यहां पर भी आपकी दीर्घ संधि होगी, इसका आ और इसका बड़ा आ, दोनों को ले लेकर के क्या बनाएंगे आप, बड़ा आ बन जाएगा। और बड़ा आ बन जाएगा तो ये बनेगा आपका निर, तो आ की मात्रा इसमें लग जाएगी। और यहाँ श्रिताह आपका बना हुआ है, श्रीताह, श्रीताह, निराश्रिताह, ठीक है। तो यहाँ आपकी दीर्घ संधि होगी, आकाश वर्ण दीर्घाशि। ये आपकी यहाँ पर संधियां हैं और संधि ज्यादा कुछ नहीं है, बस इतनी ही संधि थी। देखें, प्रतिधन आगच्छत और प्रतिधन आगत और निर प्लस आश्रिता निराश्रिता, ठीक। अब एक बात ध्यान रख लेना कि ये जो निर दिया हुआ है ये एक तो स्वर में भी आता है और एक बिल्कुल साधारण जैसे दीर्घ संधि अभी मैंने बताई। अगर ये व्यंजन यहाँ पर ये ऐसा लगा हुआ है हलंत, तो हलंत अगर लगी है तो आपको सीधे सीधे इसको मैच कर देना, तो यहाँ तत्काल संधि का परिवर्तन हो जाएगा और हल मतलब व्यंजन संधि यहाँ हो जाएगी। दो संधियां यहाँ पर आपकी हो जाएगी, ठीक है, ध्यान रखना। अगर वहां विसर्ग वो हलंत नहीं लगी है तो आप दीर्घ संधि लगाएंगे, अगर हलंत लग गई है तो यहां पर आप फिर क्या लगा देंगे, क्या लगा देंगे, व्यंजन संधि। अब आपके अंदर सवाल ये उठ रहा होगा कि सर हम लोग जब इसका विग्रह करेंगे तो कैसे करेंगे विच्छेद, ठीक है। अब वहां पर आपको ऑप्शन मिलेंगे, क्योंकि बिना ऑप्शन के तो आपके कोई काम होने वाला नहीं है, ठीक। और ऑप्शन मिलेंगे तो आप देख लेना कि जिसमें आपका दो में से एक होगा, एक तो ये होगा और या एक ये होगा, इसमें से अगर ये हो तो इसमें लगा देना, ये हो तो इसमें लगा देना, बस, ठीक। चलिए आगे देखें, इसके बाद पद रचनाम, क्या लिखा हुआ है? पद रचनाम। तो पद रचना का मतलब होता है वाक्य प्रयोग बनाना, पदों से क्या करना, पद रचना। बहुत सारे पद मिलकर के आपको वाक्यों का प्रयोग करना होता है। उदाहरणानुसार देखें, उदाहरण अनुसार अनुसारम पद रचनाम कुरुत। उदाहरण के अनुसार आपको पद की रचना करनी है, वाक्यों को बनाना है। जैसे प्राप्तवती सा संस्कृत शिक्षा प्राप्तवती, वह संस्कृत शिक्षा को प्राप्त किया, उसने क्या किया? संस्कृत शिक्षा को प्राप्त किया। प्रारब्धवती लिखा हुआ है, प्रारब्धवती का मतलब प्रारंभ किया, अर्पितवती का मतलब समर्पण किया, और प्रस्तुतवती का मतलब अपने कार्य को प्रस्तुत किया, और गतवती का मतलब होता है गई, वह उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहा? इंग्लैंड देशम गतवती। ठीक, तो ये हो गया। देखिए अब यहां से आप वाक्य प्रयोग देखेंगे, जैसे ये लिखा ना प्राप्तवती सा संस्कृत शिक्षा प्राप्तवती, तो प्रारब्धवती की जगह क्या करेंगे? सा स्त्री शिक्षायै आंदोलनम प्रारब्धवती, उसने स्त्री शिक्षा के लिए आंदोलन को प्रारंभ किया। उसने स्त्री शिक्षा के लिए, स्त्रियों के कल्याण के लिए, स्त्रियों के प्रति शिक्षा के लिए उसने आंदोलन को क्या किया? प्रारंभ किया। अर्पितवती सा स्त्री शिक्षायै स्वकीयम जीवनम अर्पितवती, उसने स्त्री शिक्षा के लिए अपने जीवन को क्या कर दिया? अर्पित कर दिया, अर्पित कर दिया, समर्पित कर दिया। फिर इसके बाद लिखा हुआ है प्रस्तुतवती सा निज मतम प्रस्तुतवती, वह अपने निज मत को प्रस्तुत करने गई थी। कहाँ? इंग्लैंड के जो वहां पर वो थे ना, ए, हंटर शिक्षा कमेटी, उसके पास गई थी, अपना निज मत उसने रखा था। किसके लिए? स्त्रियों के लिए। गतवती सा कोलकाता गतवती, वह कोलकाता गई। वह कहाँ गई थी? कोलकाता जैसे ही पहुंची थी तो वहीं पर तो उसको सरस्वती और पंडिता की उपाधि दी गई थी। क्या दी गई थी? सरस्वती और पंडिता की उपाधि। अतिरिक्त अभ्यास में चलेंगे तो अतिरिक्त अभ्यास आपको क्या यहां पर देगा? देखिए एक प्रश्न दिया हुआ है, जैसे पहला एक पदेन उत्तर, एक पदेन उत्तर में दिया पहला प्रश्न, रमाबाई कदा जन्म आलभत, रमाबाई का जन्म कब हुआ? तो जल्दी से आप लोग आंसर दीजिएगा, जल्दी जल्दी इनको कर लेंगे। अठारह सौ अट्ठावन तमे ख्रीष्टाब्दे, अठारह सौ अट्ठावन में उसका जन्म हुआ। तस्याह पितुर्नाम किम आसीत, उसके पिता का नाम क्या था? उसके पिता का नाम था अनंत शास्त्री। क्या था? अनंत शास्त्री। उसके पिता का नाम था अनंत शास्त्री। फिर इसके बाद अनंत शास्त्री के बाद तस्याह मातुर नाम किम, उसकी माता का नाम क्या है? तो लक्ष्मी बाई कि जीजाबाई, ऑप्शन में दीजिएगा जल्दी से।
लक्ष्मीबाई। उसकी माता का नाम था लक्ष्मीबाई। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, अगला प्रश्न, रमा कस्मात् संस्कृत शिक्षा प्राप्तवती। रमा कस्मात् माने किससे, रमा ने किससे संस्कृत शिक्षा को प्राप्त किया? जल्दी से बताओ किससे संस्कृत शिक्षा को प्राप्त करती है? तो अपनी स्वमातु, किससे? स्वमातु, अपनी माता से संस्कृत शिक्षा को उसने प्राप्त किया था। किससे किया था? अपनी माता से। किसने? रमाबाई ने। ठीक है, फिर इसके बाद आगे बढ़ेंगे, लिखा हुआ है रमा केन सह भारत भ्रमणम अकरोत। रमा केन सह भारत भ्रमणम अकरोत। रमा किसके साथ भारत भ्रमण करती है? बताइए किसके साथ भारत भ्रमण को करती है रमा? किसके साथ? रमा, देखिए मैं आपको बता दूं, रमा करती है अपने बड़े भाई ज्येष्ठ भ्रात्रा। किसके साथ? ज्येष्ठ भ्रात्रा, बड़े भाई के साथ में रमा क्या करती है? भारत भ्रमण करती है। आगे चलेंगे इसके बाद आज की क्लास यहीं तक, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जितने भी थे हम लोगों ने यहाँ पर पूर्ण कर लिए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो परीक्षा के लिए बहुत ही आपके लिए महत्वपूर्ण होते हैं, इसलिए आप लोग बहुत अच्छे से इस पार्ट को पढ़िएगा। और पार्ट वन पार्ट टू जो आपका चैप्टर का एक्सप्लेनेशन है एनसीईआरटी सॉल्यूशंस करने के बाद फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोग क्वेश्चन पढ़िएगा, ठीक है। और कहीं पर भी कोई भी यदि समस्या है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा, ठीक। मैं आपको बता दूं कि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म मैग्नेट ब्रेन्स ही है जो आप लोगों को 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। 100% फ्री एजुकेशन का मतलब भी आप लोग समझते हैं निःशुल्क शिक्षा, जहां आपसे कोई भी रुपया पैसा नहीं लिया जाता। बोलिए, लिया जाता है क्या? नहीं लिया जाता। और आप लोगों को सबसे अच्छी बात तो यह है कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा दो प्लेटफॉर्म दिए जाते हैं। जो हमारे विद्यार्थी इंग्लिश मीडियम के हैं उनके लिए magnet brains English medium का प्लेटफॉर्म दिया जाता है, और जो हमारे विद्यार्थी हिंदी मीडियम के हैं जिस पर आप लोग पढ़ रहे हैं वो magnet brains Hindi medium platform है। इंग्लिश मीडियम पर केजी से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक की संपूर्ण कक्षाएं, केजी से, समझ रहे, बिल्कुल छोटके से बच्चे से, केजी से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक की संपूर्ण कक्षाओं का संपूर्ण कोर्स एनसीईआरटी को फॉलो करते हुए उस पर निःशुल्क यूट्यूब पर आपको दिया जाता है। और हिंदी मीडियम पर सिक्स क्लास से लेकर के ट्वेल्व क्लास तक की छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं सारी कक्षाओं का, चाहे आप दिल्ली बोर्ड के हों, यूपी बोर्ड के हों, एमपी बोर्ड के हों, राजस्थान बोर्ड के हों, बिहार बोर्ड के हों, सारे के सारे बोर्ड देखो ये लिखे हुए हैं, इन सारे सारे के बोर्डों के संपूर्ण कोर्स आपको YouTube पर निःशुल्क दिए जाते हैं, कोई भी पैसा नहीं लिया जाता। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि पढ़ाते तो बहुत लोग होंगे, लेकिन यहाँ पर आपको क्वालिटी कंटेंट के साथ जो लिखा है ना हाई क्वालिटी एजुकेशन प्लेटफॉर्म, तो यहाँ पर आपको अच्छे शिक्षकों के द्वारा उच्च गुणवत्ता के साथ योग्य शिक्षकों के द्वारा मार्गदर्शन दिया जाता है। तो आप लोग बढ़िया से मैग्नेट ब्रेन्स पर बने रहिएगा और पढ़ते रहिएगा। एक बात आपको और ध्यान रखना है कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा परीक्षा को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि लास्ट में जब परीक्षाएं होती हैं तब बच्चे परेशान होते हैं, तो उसी चीज को ध्यान में रखते हुए मैं आपको बता दूं कि मैग्नेट ब्रेन्स के द्वारा कक्षा छठवीं से लेकर के बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों प्लेटफॉर्म की बात कर रहा हूं, दोनों जगह के नोट्स, संपूर्ण course, chapter wise notes, e notes के माध्यम से और ई बुक्स के माध्यम से उपलब्ध कराए जाते हैं। तो वो नोट्स की जानकारी आपको मिलेगी कहाँ से, वो मैं आपको बताता हूँ, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। जिस वीडियो से आप मुझे देख रहे हैं ना, उसी के नीचे थोड़ा सा भी नीचे जाएंगे तो आपको दो ऐसे लिंक, एक लिंक मिलेगी, उसी के पास में ई नोट्स और ई बुक्स ऐसे दो आइकन आपको वहां दिखाई देंगे। उन पर जाकर के आपको क्लिक करना है तो उसकी संपूर्ण जानकारी आपको वहां से मिल जाएगी। और भी मैं बता दूं कि सोशल मीडिया के माध्यम से आप मैग्नेट ब्रेन से और अन्यत्र जगह से भी मिल सकते हैं। जैसे आप कई लोग इंस्टा चलाते हैं, कई लोग टेलीग्राम चलाते हैं, व्हाट्सएप चलाते हैं, फेसबुक चलाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि वहां पर भी मैं मैग्नेट ब्रेन से जुड़ जाऊं तो आप जुड़ सकते हैं। ध्यान रखना, चाहे देखिए व्हाट्सएप, टेलीग्राम, ट्विटर, इंस्टा और फेसबुक, यहां से भी आप क्या है मैग्नेट ब्रेन से जुड़ सकते हैं। तो जल्दी कीजिएगा, ध्यान रखना, भूलना नहीं है, नोट्स की भी आपको जानकारी ले लेना है। और बहुत जल्द मैं आपके लिए इसका अगला वीडियो लेकर के आऊंगा। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।